नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे कि परफेक्ट वाइट सॉस हम कैसे बना सकते हैं। अगर रेसिपी का ध्यान रखें तो बहुत ही परफेक्ट वाइट सॉस बनेगा और इसको बनाकर आप पास्ता भी बना सकते हैं या किसी सब्ज़ी को आप गाढ़ा करने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि ये कैसे बनेगा। तो देखिए, हमने पैन रख दिया है। जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे बटर। और वाइट सॉस बटर में ही बनता है। तो इसमें हमने बटर डाल दिया और जैसे ही ये थोड़ा सा पिघल जाएगा, गर्म हो जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे मैदा। अगर आप रेशियो का ध्यान रखेंगे तो बहुत ही परफेक्ट आपका बनेगा सॉस। तो हमने बटर डाल दिया, अब हम इसमें एक चम्मच डालेंगे मैदा और उसको हम भूनेंगे तब तक जब तक उसका कच्चापन न निकल जाए। उसको ब्राउन नहीं करना है, फ्लेम इसलिए हमने कम कर दिया है और धीरे धीरे इसको भूनना है, बस इतना कि इसका कच्चापन इसमें से निकल जाए। ब्राउन अगर करेंगे तो फिर इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो अब ये देखिए लगभग ये भुन चुका है और अब हम इस में डालेंगे दूध। तो रेशियो आपका ये रहेगा कि अगर आपने मान लीजिए एक कप कोई चीज़ लिया है तो आप उसका दसवां भाग, तो अगर आपने एक कप मैदा लिया है तो आपको करीब दस कप दूध चाहिए। इसी रेशियो से हमको इसको बनाना है। तो हमने एक चम्मच लिया है, उसी हिसाब से हमने दूध ले लिया है और अब हम इसको बराबर चलाते रहेंगे। और एक बात का और भी ध्यान रखें कि अगर आप मैदे को भूने हैं तो आपको दूध जो है नॉर्मल टेम्परेचर पर रहना चाहिए। दूध ठंडा रहेगा तभी ये लम्स नहीं बनेंगे। और अगर आपके लम्स बन भी जाते हैं तो आप बनाने के बाद उसको छन्नी से छान दें ताकि लम्स उसके निकल जाएं। और ये देखिए, हमने तब से बराबर मैंने चलाया है तो मेरे इसमें लम्स नहीं पड़े हैं बिल्कुल भी। और ये एक अच्छा सा स्मूथ बैटर तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे चीज़। तो चीज़ हमने मोज़रेला चीज़ को हमने ग्रेट करके रखा है, उसको हम ऐड कर देंगे और उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस बात का ध्यान रखना है कि आप बराबर से इसको चलाते रहें ताकि इसको ये नीचे से पकड़े ना। और अब हम इसमें थोड़ा सा जायफल पाउडर इस तरह से घिस के डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, बस उतना जिससे उसकी सुगंध इसमें आ जाए। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा काली मिर्च डाल देंगे क्रश किया हुआ।
और नमक डाल देंगे। तो नमक आप इसको ध्यान में रखते हुए डालिए, क्योंकि मोज़रेला चीज़ में भी नमक होता है और बटर में भी नमक होता है, तो उस हिसाब से आप डालें कि नमक ज़्यादा ना हो। और अब हमारा देखिए ये बहुत अच्छा सा वाइट सॉस बन के तैयार हो गया है और इसको हम एक गैस से उतार लेंगे और एक बाउल में हम इसको निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम बना के रख सकते हैं। और अगर ये रखने के बाद गाढ़ा हो जाता है तो आप यूज करने से पहले थोड़ा सा दूध डाल के इसको पतला कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा और कमेंट ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।